जैहिन दोस्तों तो कैसे हैं आप लोग तो आज आनों बात करने वाले हैं West Indies और Ireland के 3rd ODI मैच के बारे में तो दोस्तों इस complete वीडियो के में हम लोग पूरे इस मैच के बारे में detail analysis करेंगे पहले तो हम लोग pitch report पे analysis करेंगे कि pitch कैसा behave करेगा उसके बाद दोस्तों दोनों ही टीमों के बारे में analyze करेंगे कि कौन से टीम अच्छी है किस टीम पे आप दाव खेल सकते हैं किस टीम को आप favor कर सकते हैं उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे 5 टीम की combination मिलेगी जिससे आप 100% winning कर पाएंगे इस match में तो यह 5 combination आपको head to head, SL, GL, 3-0 ही format में जीत दिलाएगी तो इन 5 टीमों को अच्छे से देखेंगे और दोस्तों इस 5 टीमों को देखते देखते आपको समझ में जागी कि कौन से प्लेयरों पे आप risk ले सकते हैं किस प्लेयरों को आप head to head में रख सकते हैं, किस प्लेयरों को safe प्लेयर मान सकते हैं, किन प्लेयरों को key प्लेयर मान सकते हैं सारा कुछ दोस्तों detail में जान जाएंगे तो यह complete वीडियो आपको watch करना बहुत ही ज़रूरी है अगर आप इस third ODI match में जीतना चाते हैं तो दोस्तों यह वीडियो आपके लिए बहुत ही important होने वाली है one by one सारे discuss करेंगे दोस्तों हर बातों पे तो दोस्तों पूरे ध्यान से इस वीडियो में बने रहेंगे और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आ रहेंगे तो वीडियो को like जरूर कर दीजेगा और हमारे चैनल में अगर पहली बार आए होंगे तो वीडियो को subscribe जरूर कर लिजेगा टेलिग्राम गुरूप और इंस्टाग्राम गुरूप में भी जॉइन हो जाएगा तो दोस्तों ये जो मैच है वो सबीना पार्क में खेला जाएगा सबीना पार्क दोस्तों ये स्टेडियम का नाम है जो कि जमाइका में स्थित है जमाइका वेस्ट इंडीज में है दोस्तों तो जमाइका में स्थित है ये सबीना पार्क जहां पर दोस्तो जो average score निकल कर आ रही है वो 230 रनों के आसपास का निकल कर आ रहा है हाला कि दोस्तो दोनों ही टीम तो उतनी बड़ी तगड़ी नहीं है वेस्ट इंडीज भी धारा सही तुनंत हो जाती है और Ireland भी तो बड़ी टीम नहीं है तो ज़्यादा score आपको बनते व होता है लेकिन 50 ओबर का यहां पर दोस्तो मैच है तो आपको थोड़ा यहां पर बोलर पर पर प्रिफरेंस देना चाहिए क्योंकि बोलर को 10-10 ओबर का मौका मिलेगा और आप ज्यादा फोकस कर सकते हैं और बात कर लेते दोस्तो इस मैच में जो spinner है उनको 40% का support है और दोस मिलेगी तो यह पूरी complete analysis थी pitch की तो pitch की आपको तो समझ हो गई अब बात कर लेते हैं दोनों ही टीमों के बारे में तो दोस्तो दोनों ही टीमों की बात करें तो West Indies के recent के 5 मैचों की बात करें तो इनका form कुछ उतना अच्छा नहीं है दोस्तो recent के 5 मैचों में मातर यह दो ह मुकाबला यह हा रहे हैं दोस्तो आर्लैंड की बात करें तो यह recent के 5 मुकाबला में यह भी दो ही मुकाबला विन की है और एक मुकाबला इनका no result रहा था और दो मुकाबले यह लॉस की थे तो इन से अच्छा मतलब West Indies से अच्छा आर्लैंड अभी दिख रही है लेकिन द जलते हैं दोस्तो आपको पांचो टीमों से रूबरू करवाते हैं जहां से आपको समझ में आएगा कि किन प्लेयरों पर आप रिस्क ले सकते हैं और किन प्लेयरों को SL में किन प्लेयरों को GL में और किन प्लेयरों को HIT TO HIT में आप जगा दे सकते हैं तो दोस्तो यह मेरी प चार बॉलिंग के ओपसटन आपके वेस्टेंडीच के तरब से होते हैं औरसे सहरो में आरलन के औरी कर सकते हैं और अधिर दोस्त कर सकते हैं हिट माइनलगर में और श्वायर है बायर कोई पालिंटाइस वेफस्देंड्ग albo दोस्ते हैं फाइदेमंद प्लेयर हैं और higher percentage वाले प्लेयर हैं जो आपको hit to hit का मुकाबला जीता सकते हैं तो कोई changes आपको करने के अगर अपने तरफ से इच्छा है तो उसको कर सकते हैं या फिर same team से जाकर आप easily hit to hit का मुकाबला जीत सकते हैं और साथ ही साथ दोस्तो इस team को आप grand league में भी लगा लेंगे अब चलते हैं दोस्तो दूसरी team की तरफ तो दोस्तो यह मेरी दूसरी team है जहां पर आप देख पा रहे होंगे कि इस team में बोलर्स जादा हैं दोस्तो आपको तो एक पार होंगे कि 4 balling की मतलब 7 balling की option आपको पूरे के पूरे मिल जाते हैं इस team में और मा दो ही option आपको Ireland के तरफ से मिल रहे हैं अगर बढ़ाना चाहेंगे तो आप बढ़ा सकते हैं एक यहाँ पर Brooks को कम कर सकते हैं और इधर के batsman डाल सकते हैं या फिर दोस्तो सेम team से जाकर आप easily win कर सकते हैं mini GL का contest यह team आपको mini GL जरूर जिताएगा तो इस team को आप mini GL में लगा डालेंगे अब चलते हैं दोस्तो आपको risk टीमों से मिल रहे हैं तो दोस्तो यह रिस्की टीम जरूर है इस team में देख पा रहे होंगे कि दोस्तो यहाँ पे 4 balling के option आपको West Indies के तरफ से मिल रहे हैं तो यह complete दोस्तो आपको दुनों ही तरफ से team लिया हुआ मतलब आपको यह बोलेंगे तो perfect balance team है जिससे आप winning कर सकते हैं grand league का मुकाबला क्योंकि दोस्तों यहाँ पे captain और vice captain थोड़ी risk की जरूर है तो risk ली जाएगा तभी आप win कर सकते हैं grand league से player लोग तो सभी कोई बनाएगे captain और vice captain तो अगर grand league जीतना है तो आपको यहाँ पे risky player ओपे भरोसा करना पड़ेगा तो दोस्तों यह मेरे चौंती team है जिसको मैंने grand league के लिए बनाया है इस team में एक खास्त है कि इस team को मैंने थोड़ा favor किया है Ireland को 4 balling के option Ireland के तरफ से मिल रहा है और मातरे 2 balling के option आपको West Indies के तरफ से मिल रहा है और 4 batting के option आपको West Indies के तरफ से और 4 batting के option आपको Ireland के तरफ से भी मिल रही है तो यह team भी थोड़ी से risky जरूर है लेकिन आपके लिए फायदे मन्त जरूर है दोस्तों यहाँ पर मैंने Sain Hope को Vice Captain और Captain मैंने आहिल हुसिन को बनाया है अगर change करना चाहेंगे तो दोस्तो J Little को आप try कर सकते हैं या फिर Camper को भी try कर सकते हैं यह आपके उपर है या फिर same team से जाकर आप easily win कर सकते हैं आखरी team की तरफ चले दोस्तो यह मेरी आखरी team है जो कि बहुत जादा risk की team है आप यहाँ पर दोस्तो ग्रेप्स को हटा कर यहाँ पर दोस्तो आप पुलाड को रख सकते हैं या फिर रोस्टन चेस तो आपके लिए best हैं इनके साथ भी जा सकते हैं इस team में Camper को मैंने रख रखा है डॉक्रेल को रखा है दोस्तो और balling के option चार आपको आपको आरेंड के तरफ से मिल जा रहे हैं तो यह team भी बहुत इच्छी है दोस्तो इस team से भी आप grand league जीत सकते हैं तो यह team को भी grand league में आप लगा लेंगे तो कुल मिलाकर आपको 5 combination इस वीडियो में मिल चुकी है पांचो combination को आपको लगा लेना है टॉस के बाद मैं आपको कुछ update कर दूँगा अगर इन में से कोई players नहीं खेलते हैं in case मुझे change करना होगा तो मैं आपको update कर दूँगा तो टेलिग्राम पे जरूर जूर जूर जाएंगे इंस्टाग्राम ग्रूप में भी जूर जू तो एकर दूएंट